तो दोस्तो आज का टॉपिक है गट हेल्थ को लेकर, अब गट हेल्थ के बारे में मैं पहले भी बोल चुका हूँ, तो ऐसा क्या है जो आज इस वीडियो में नया है, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि ऐसी क्या चीज़ें हमें करनी चाहिए जिससे हमारी ग को लेकर ही जोड़ी हुई है अगर हमें सुभे पूप या पॉटी अच्छे से आती है तो हमें कोई भी बीमारी नहीं होगी तो मेरा नाम है दिगविजे सिंग और मैं हूँ आपका हेल्थ और फिटनेस कोच स्वागत है आपका किलो फिटनेस और लाइफस्ट्राइल चैनल पे जहां हम करते हैं सिर्फ काम की बात नो फालतु बात बहुत से लोग ये बोलते हैं गट हेल्थ के लिए मैं ये करता हूँ मैं गलूटन फिरी खाता हूँ मैं ये स्मूदी पीता ह हूँ और पता नहीं क्या-क्या चीज़ें लोग करते हैं ताकि उनका पेट साफ रहे चलिए ठीक है आगे जानते हैं कि गट हेल्थ के बारे में हमें कितना पता है तो गट है क्या गट के अंदर और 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 बिट्विन माउथ और इनस यानिकि हमारे मूँ से ले इस सारी ही चीज़ें आ जाती है तो दोस्तों जब भी गट की बात होती है मैंने जैसे पिछली साइट में लिखा हुआ था गट को हिंदी में बोलते हैं तो यह जो आपके सामने लिखा हुए ना यह बहुत इंपोर्टन चीज़ है वाट यू इट इस इंपोर्टन वाट उससे ज़्यादा इंपोर्टन यह है कि हम एक्सक्रीट क्या कर रहे हैं हम अपनी पोर्टी में क्या कर रहे हैं तो एक औरगन है जो हमारे पूप को बनाता है और वो है लार्ज इंटेस्टाइन तो लार्ज इंटेस्टाइन जो है वो वेस्ट बनाता है और इस वेस्ट को आने के बाद हमारे शization से बाहर उसको पुछ भी करता है तो इसका मतलब यह हुआ कि जो जब हमारा मन करता है कि हमारा पेट खाली हो जाए तो इसका मतला आप खाब करें तो इसका मतलब यह हो गया कि अगर हमें पॉटी टिक से नहीं आ रही है इसका मतलब हमें अपने कुछ खाने पीने के और अपनी कुछ आदतों में सुधार डालना है इसके बारे में वीडियो में हम आगे बात करेंगे तो अब तक हमने ये बात समझ ली कि अगर हम सुभे हम अच्छे से पूप क वो बहुत अच्छी है dipend ये करता है कि आपको कितना जोर लगाना पड़ा है कितना पेрост हुआ के लिए करने के लिए जिसका जितना आसानी से excretion होता है वो इंसान उतना ही healthy रहता है और वो healthy इसी चीज़ पर depend करता है क्योंकि उसका gut healthy है उसको सबसे कम बिमारिया होंगी तो अगर bowel movement अच्छा नहीं है यानि कि हमारे पेट की सफाय अच्छे से नहीं हो रही है इसका मतलग यह है कि हमारी body जो हम nutrients खा रहे हैं उनका assimilation जो है वो अच्छे से नहीं कर पा रही है तो अगर assimilation अच्छे से नहीं हो पा रहा है तो हो सकता है constipation हो या कुछ और पेट की problem हो और फिर हम यह ले antioxidant risk tea लेंगे या तो smoothie लेंगे, detox drink लेंगे या gluten free meals खाएंगे कि इन सब चीजों का कोई भी फायदा नहीं है तो फायता किस चीज से है वो हमें क्या खाना चाहिए आगे वीडियो में आपको बताता हूं तो अच्छी gut health के लिए हमे क्या खाना चाहिए क्या-क्या habits अपनानी चाहिए वीडियो में थोड़ी सी दिर में हम आपको बता हमा लेकिन उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि एक चीज है जिसको हम बोलते हैं Bristol Stool Chart ये एक Bristol भाई साब थे गैस्त्रोई एंट्रो लॉजिस्ट बड़ा मश्किल एक गैस्त्रोई लॉजिस्ट तो इन्होंने एक स्टूल चार्ट बनाया था मैं आपको दिखा ही करती है टाइप 2 में सॉसेज टाइप आता है वो लंपी होती है अगेन सॉसेज लाइक बट इसके सर्फेस पर क्रेक्स होते हैं आप लोग वो जोचों की या क्या बात वोक्राइब कर रहाया लिकनिह बहुत इंपोर्टेंट है आप जल्दी से मैं इसको समझाऊंगा टाइप 4 और टाइप 3 अगर हमारी पॉटी इस ब्रैकेट में आती है तो वो एक हेल्दी पूप मनी जाती है टाइप 5 में हैं बहुत हीएं जो बहुत हो गहीं आप इंटरेट पे दिखाया इसकी में चीज है कि जो टाइप 3 और टाइप 4 वाली जो हमारी stool है वो सबसे healthy मानी जाती है हमारा aim यह होना चाहिए कि हमारा stool है वो बहुत hard भी न हो या वो बहुत soft भी न हो तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग भी google पे जाके check कर सकते है Bristol stool chart उसमें और अच्छे से समझाया गया है लेकिन मेरा aim इस वीडियो का यह है कि हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि हमारी जो potty है वो type 3 और type 4 में आ जाए ताकि हमारा पेट रहे healthy और हमें न हो कोई भी बिमारी what should be done for healthy poop यह तीन पॉइंट लिखे हो मैंने तीनों पॉइंट बहुत crisp हैं फटा फट बताऊंगा इसमें सबसे पहला और important point है sleep sleep proper sleep is most important for good health of your intestine यह हमें पता है लेकिन मैं फिर भी इस चीज़ के ओफर जोर देना चाहता हूँ अगर आप रात में जावने वाले हो और दिन में सोने वाले हो तो आप कुछ भी कर लो कोई भी product खरीद लो कोई भी fasting कर लो कोई भी Ayurvedic क्रिया कर लो या कोई भी detox कर लो अगर day to day basis पे आपकी sleep अच्छी नहीं है तो day to day basis पे आपकी body भी अच्छी नहीं होगी इसलिए sleep is most important जल्दी सोना है, time से सोना है और time से उठना है दिन में सोने की बीमारी को आपको लात माननी है नंबर दो है activity यह कैसे लिए एक्टिविटी activity यानि की exercise कोई भी हरकत करते रहना मैंने जैसा कि पहले भी बताया हुआ है अपने वीडियो में कि हमारी जो body है वो चलने के लिए बनी है तो हमें चलते रहना चाहिए हमें कोई ने कोई activity कर देनी चाहिए activity improves gut health when you are active your intestine pushes the excreta better out of your body तो please घर में या office में पड़े मत रहो, बैठे मत रहो, लेटे मत रहो हमेशा मेरी यह दर्खास रहती है अभी भी मैं आपसे बोल रहा हूँ कि यही करना चाहिए तो अगर आप वीडियो में यहां तक बने हुए तो I really appreciate कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो अभी तुरंत चैनल को subscribe कर दीजिए और अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को like कर दीजिए तो बात कर लेते हैं point number 3 की कि क्या हमें ऐसा करना चाहिए कि हमारी जो potty है वो साफ हो जिससे कि हम हर एक बीमारी से बचे रहे हैं तो point number 3 है food को लेके तो क्या हमें food में क्या ऐसा ऐसा खाना चाहिए जिससे कि हमारी poop better हो खाने के लिए आपको कुछ भी expensive या exotic नहीं खरीदना कहीं supermarket में जाने की ज़रूरत नहीं कहीं grocery store पे जाने की ज़रूरत नहीं जो कुछ भी खाना है वो आपके घर में ही available है आज को यार ये रखना है कि कोई भी ऐसी चीज जो packet में आई है जो processed होके आई है जो बहुत दूर से transportation से है चाहिए वो कोई fruit ही क्यों नहीं हो तो अगर बहुत दूर से transportation होके आपके पास वो चीज पहुँच रही है packet में बंदों के पहुँच रही है तो वो definitely आपके पेट को खराब करेगी उस चीज को किसी भी सूरत में आपको avoid करना है तो Bristol Stool के चार्ट पे नमबर पी और नमबर चार पे आने के लिए हमको वही foods खाने हैं जो locally grown हों, जो seasonal हों हमारे घर के बने वे हों online आपने किसी restaurant से खाना नमगाया हुआ हो तो मेरी list में सबसे पहले आता है food number one rice plus ghee plus salt rice एक prebiotic food है अब prebiotic food वो होता है जिससे हमारे जो पेट के जो healthy bacteria है उनकी संख्या बढ़ती है prebiotic food जो है वो उन bacteria का जो है वो खाना होता है और जो घी है उससे हमारे intestine की जो lining है बहुत smooth हो जाती है जिसकी वज़े से हमें excreta को push करने में बहुत आसानी होती है बहुत सारे लोग जो है न वो rice को खाना बंद कर देते हैं क्योंकि rice को इतना बड़ा culprit बना दिया गया है कि rice खाने से weight gain हो जाएगा rice खाने से glucose level बढ़ जाएगे diabetes हो जाएगी और पता नहीं क्या-क्या कि इसमें gluten है और ये है वो है इस तरीके की चीज़ें जो है आप ये मान करके चलिए कि आँख बन करके किसी पर भरोसा मत कीजे क्योंकि rice हमारा एक main खाना रहा है हमेशा सही historically और वो बहुत important है हमारे लिए in fact जो इतने भी sportsmen हैं जितने भी bodybuilders हैं जितने भी athletes हैं वो सब अपनी diet में rice को ज़रूर शामिल करते हैं लेकिन कुछ लोग weight कम करने के लिए जो rice को बंद कर देते हैं उसकी वज़े से हमें poop करने में बहुत problem होती है तो अगर poop करने में problem होती है आपको तो मेरे कहने से कुछ दिनों के लिए ही सही rice के साथ घी मिला के especially अगर lunch में खाते हैं आप तो ये जरूर try कीजिए और मेरा ये दावा है कि आपका जो constipation है या जो stool में problem है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी हमारे जो पेट में bacteria है वो genetically हमको हमारे दादा पर दादाओं से same bacteria दा रहे है उनको जो खाना खाने की आदत होती है वो होती है native खाना खाने की ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर हम Indian है अगर हमारा basic खाना दाल, चाबल और रोटी है और हम खाने लगें पास्ता और जो अंग्रेजों का खाना है तो क्या वो उन्हें पसंद आएगा वो उन्हें पसंद नहीं आता और जब वो हमारे पेट के healthy bacteria और microorganisms को वो खाना पसंद नहीं आता तो वो unhealthy हो जाते हैं bacteria और हमारा पेट खराब होने लगता है तुकमा, फोहा, पराठा या कुछ भी जो भी आपके एरिया में खाना खाया जाता है simply आपको घर का बना हुआ वही खाना खाना है तो अगर अपने ये सारा खाना अपना छोड़ करके और easy to meal, easy to cook वाला खाना यानि की two minute noodles और इस तरीके के अगर चीजें अपने पेट में डंप करनी शुरू कर दी तो उससे तो constipation होगा ही होगा उससे तो पेट में problem हो नहीं है और इस खाने में आप बहुत सारे खाने हैं हमारे या मतलब क्या गिनाओं मैं रायता, राजमा चावल, फिश करी चिकन भी बहुत जगे अच्छे से बनता है बहुत सारी डिशीज हैं हमारे भारत में तो जिस इलाकर में जो भी डिशीज हैं जो भी हमारा खान पान है हम उसको stick करके रहें अगर उसी को खाएं तो हमें कभी भी problem नहीं होगी so keep your life simple, eat homemade food and live long life और last में चलते चलते एक और बात drink more water जितना पानी पी सकते हैं पानी पीजे प्यास लग भी रही है फिर भी उठके पानी नहीं लेते हैं इसलिए पानी हमारे पेट के लिए बहुत जरूरी है उमीर आपको वीडियो जरूर पसंद रहा होगा और आज आज इस वीडियो से जरूर कोईने कोई नहीं बात सीखी होगी अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को इमीडियेटी सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद